पंजाब में आप और Congress के बीच घमासान शायद विपक्षी एकता के समापन के साथ ही खत्म होगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि राजनीतिक महत्वाकांक्षा और राजनीति चमकाने की आज जो होड़ पंजाब में लगी है, उसमें शायद इंडी गठबंधन भी झुलस जाए, क्योंकि Congress की राजनीतिक जमीन पंजाब में खत्म कर आपकी मान सरकार वहां शासन चला रही है, जो अपने ही गठबंधन साथी Congress को तिल तिल करके मार रही है। Congress के भी स्थानीय नेता आपसे दो दो हाथ करने के लिए बेकरार हैं, लेकिन आलाकमान की राजनीतिक व्यवस्था के कारण क्षेत्रीय नेता लगभग शांत ही बैठे हैं। वो Congress जो हल्के भी कोई जांच एजेंसी उनके नेता को बुला लेते तो राजनीतिक कोहराम मचा देते हैं, चक्का जाम करके आम आदमी को परेशान करते हैं, राजनीतिक दबाव बनाने की कोशिश करते हैं। आज वही Congress ने अपने विधायक के जेल जाने के बाद एक बेबस चुप्पी साध ली है, क्योंकि उन्हें पता है कि अगर PM Modi से लड़ना है तो विरोधाभासी दलों की गाली को भी पी लो, नहीं तो Congress खत्म हो जाएगी। लेकिन पंजाब Congress के नेताओं को शायद आलाकमान की सोच से कोई लेना देना नहीं है, तभी तो पंजाब Congress के नेता आप सरकार पर लगातार राजनीतिक हमला कर रहे हैं। वर्तमान राजनीतिक बयान पंजाब Congress के पूर्व अध्यक्ष Navjot Singh Sidhu ने दिया है, जो काफी हैरान करने वाला है। क्या है खबर बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल पंजाब Congress कमेटी के पूर्व प्रधान Navjot Singh Sidhu ने अब Congress विधायक Sukhpal Singh Khaira के समर्थन में बोला है। सिद्धू ने इस दौरान Aam Admiparty की सरकार पर लोकतंत्र का गला दबाने और पुलिस तंत्र का गलत प्रयोग करने के भी आरोप लगाए। वहीं सिद्धू ने कहा कि पंजाब में भय का राज चल रहा है। सिद्धू ने Khaira के समर्थन में बोलते हुए कहा कि विधायक Khaira ने सवाल किए, इसलिए उन पर निशाना साधा गया है। पंजाब की त्रासदी ऐसा बन गई है, जो सीधे सवाल पूछता है उस पर कार्रवाई होती है। आजादी के समय बहस होती थी, सवाल जवाबों को खिले माथे से स्वीकारा जाता था, लेकिन अब डेमोक्रेसी की इमारत को गिराया जा रहा है। वहीं पुलिस 2015 में कहती थी कि फोन कॉल्स आई थी, वहीं बाद में कहने लगी कि Khaira साहब किंगपिन है। वहीं पुलिस ईडी को फैसिलिटेट करती है तो ईडी कहती है कि 6.50 करोड़ का जवाब दो। जब Congress कहती थी अंदर दो, तब Bhagwant Mann साहब कहते थे ये बदलाखोरी है, लेकिन अब वो पलटा खा गए। आज परिस्थितियां बदल चुकी है। मान साहब कहते हैं कि मुझे पता ही नहीं है, ये तो पुलिस जांच में आया है। इसके साथ ही सिद्धू ने यह भी आरोप लगाया है कि पंजाब में लोकतंत्र नहीं है, भय तंत्र हो गया है। जो सच्चे सवाल पूछता है उसे डराओ, बार बार उसे बोला जाता है चुप कर जा, अगर चुप ना किए तो अंदर ठोकेंगे। क्या ये लोकतंत्र है? ये डंडा तंत्र है। पुलिस तंत्र का प्रयोग सिर्फ झूठ को दबाने के लिए किया जा रहा है, लोकतंत्र नहीं रहा। लोगों को झूठ बोलकर और झूठे वादे करके बेवकूफ बनाया जा रहा है और लोगों की आवाज को दबाया जा रहा है। तो देखा आपने कैसे पंजाब में विपक्षी इंडी गठबंधन में घमासान मच गया है। Congress को अपने विचार को तय करना होगा, नहीं तो जनता भी उन पर से भरोसा खो देगी। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।